वेल्कम मैं हूँ साक्षी और आप देख रहे हैं तुडेज जहां होता है इंटर्टीन्मेंट की दुनिया से डारेक कनेक्शन अजे देखवन की बात करें तो नाम लेते ही हमारे सामने गंभी लेकिन दंदार अक्टर की च्छवी सामने आ जाती है एक खास दर्शक वर्ग अजे देखवन की फिल्मों के लिए क्रेजी रहते हैं और उनकी फिल्में देखना काफी पसंद करते हैं सबसे पहले बात करें अजे देवगन की फिल्म सिंगहम की तो रोहे शेटी की फिल्म सिंगहम में अजे देवगन का अलगी अफ्तार देखने को मिला था अजे एक शेट की तरह इस फिल्म में नजर आए जब जब स्क्रीन पर उन्होंने दहार लगाई तब तब सेनमा हॉल सीटियों और पालियों से गूंज उठा एक विशुद कमर्शियल फिल्म जो खूब पसंद की गई इस फिल्म में अजे देवगन को दादा साहे फाल के अवार्ड भी दिया गया था दिश्यम अजे देवगन की एक फिल्म बहतरीन थी विजे सालंगवकर के किरदार में अजे देवगन ने दर्शको के दिलो दिमाग पर छाप छोड़ दी है एक निडर पुलिस आफिसर की कहानी जो किसी शक्ति शाली भरष्ट और खतरनाक व्यक्ती से उलजने में जरा भी नहीं डरता एक ठोच स्क्रिप्ट जो दर्शको को बांध कर रखती है Once upon a time in Mumbai की बात करे तो जोरदार समवाद एक दूसरे पर हावी होने वारे द्रिश्य जबदस आक्शन सुल्टान मिर्जा के किरदार में हमें अजे देगन दंदार लगे थे शायद ही कोई और इस किरदार को इतने बहतरी धंग से निभा ले जाता ओंकारा विशाल भारदवाज की इस फिल्म में अजे देगन ओंकारा शुल्क की किरदार में थे फिल्म को तो जो तारीफ मिली वो तो मिली ही लेकिन अजे देगन ने इस किरदार में जान लगा दी थी ओंकारा उन्ही फिल्मों में से एक है यह film मानूरंजन के साथ साथ गहरे अर्थ के लिए हुए हैं फिल्म के अंत में अजे के पात्रक से दस्शक नफरत करते हैं और यह अजे के अभिने का कमाल है रेंगूट अशवेरिया राय के साथ इस फिल्म में अजे देगवन की जोड़ी बहतरीन है अजे तेगन के करियर की एक अलगी तरह की फिल्म है एक ही घर में सेट भारती सिनमा के दो बड़ी सितारे टिपिकल बॉलिवूर्ड फिल्म से अलगी अंदाज में दिखे अजे ने ऐसी भावपूर्ण भुमे का बहुत कम निभाई है गंगा जल साल 2003 में आई प्रकाश ज्छा की फिल्म गंगा जल को लोगों ने काफी पसंद किया था अजे देवकन को इस फिल्म के लिए कई नॉमिनेशन भी मिले थे हम दल दे चुके सनम संजे लबंसाली के इस फिल्म में आश्वेरिया और सल्मान की जोड़ी भले ही सहराई गई थी लेकिन वनराज की सादगी ने लोगों के दिलों में जगा बनाई थी लेजिन्ट आफ भगस सिंग इस फिल्म के अजे देवकन को नैशनल आवार्ड से सम्मानित किया गया था इसके साथ ही फिल्म फिल्म क्रिटिक आवार्ड भी वह अपने नाम कर चुके हैं लेहाज़ अब यह पताना शायद जरूरी नहीं कि फिल्म क्या है और कैसी थी गोलमाल साल 2006 में यानि कि एक ही साल में आजे देवकन ने दो-दो फ्लेवर और दोनों ही फिल्म में सुपर हिट की जिसका नाम था गोलमाल और ओंकारा जक्मा अंत में 1998 में आई इस फिल्म के लिए अजे देवकन को नैशनल आवार्ट से सम्मानित किया गया था कुछ नहीं बदला तो सूपरस्टार देवकन बता दे कि अजे देवकन कमर्शियल फिल्मों के साथ-साथ ऐसी फिल्म में भी करते हैं जोनके अंदर मौजूद खलाकार को संतुष्टी दे अजे देवकन अपनी फैंस को कभी निराश नहीं करते और अपने किरदार के हिसाब से कहानी में ढल जाते हैं थाइंकिस सो मच की वाचिंग पर मोई इंटेटीन में नियूज इन अपडेट